स्वागत है इस्टडी सिंटर यूटूब चेनल पर आज हम पढ़ने वाले हैं सरबजनिक पुस्तकाले पर असान सब्दों में निबंद तो आईए शुरू करते हैं पुस्तकाले एक अस्थान है जहां पुस्तकों का एक बहुत बड़ा संगरह रहता है पुस्तकाले दो परकार का होता है नीजी और सरबजनिक कुछ लोगों को किताबों के पड़ती बड़ी अनुरकती रहती है और वे अपने ज्यान की तृष्णा को तिप्ट करने के लिए क कुछ लोग जैसे वकील डॉक्टर आदी को अपने अपने पेसे के सम्मंध में बहुत सी किताबों का अध्यान करना पड़ता है इसलिए वे अपने लिए पुस्तकाले रखते हैं ये सभी नीजी पुस्तकाले है जिन पुस्तकालेों में सभी को पढ़ने की सुपधा रहती है वे सभी नीजी पुस्तकाले कहलाते हैं सभी नीजी पुस्तकाले के प्राया दो विभाग रहते हैं एक वाचनाले विभाग है और दुसरा निकासी करने वाला विभाग है वाचनाले में तरह तरह के समाचार पत्र सबताहिक पत्र और मासिक पत्रिकाएं टेबूल पर रखी रहती हैं कोई भी वेक्ति वहाँ जा सकता है और उसे पढ़ सकता है पुस्तकाले अध्यक्ष द्वाड़ा किताबों की सुची रखी जाती है हर एक वेक्ति कुछ सुची को देख सकता है और वाचनाले में पढ़ने के लिए कोई ही पुस्तक ले सकता है निकासी करने वाले विभाग में शदस्यों की सुची रखी जाती है शदस्यों को थोड़ा मासिक चंदा देना पड़ता है उन्हें पुस्तकों के लिए प्रारंभिक जमानत भी देनी पड़ती है तब वे घर पर बिभार के लिए पुस्तक ले सकते हैं हर पुस्तकाले के साथ घर पर बिभार के लिए पुस्तक लेने के नियम में भेद होता है पुस्तकाले बहुत ही उप्योगी संस्था है हर एक बिशे पर पुस्तक के खईदना परतेक विक्ती के लिए संभब नहीं है उस्तिकाले में वे ही कितावे घुम कर बारी-बारी से कई वेक्तियों के हाथों में जाती है एक आदमी बहुत कम खर्च में या बिना खर्च के भी बहुत सी कितावे पढ़ सकता है सुच्म एवं मनोयोग पुर्वक अध्यन के लिए यह उप्युक्त अस्थान है यहां कोई वाधा नहीं है और हर कोई पुर्ण ध्यान से पढ़ सकता है ग्यान और सिक्षा के परचार में पुस्तकाले से अधिक सहायता मिलती है बहुत सी कितावे इतनी मुल्लेवान है कि औसत वेक्ति उन्हें नहीं खरिद सकता है लोग इन किताबों को पुस्तकाले में पढ़ कर इन से लाव उठा सकते हैं हिंदुस्तान में बहुत कम अच्छे पुस्तकाले हैं हर एक गाउं में पुस्तकाले खोलने की अधिक अब सकता है तब है भारत वर्ष के गाउं में फैली हुए निरक छर्ता हुदूर होगी ये थे साबजनिक पुस्तकाले पर असान सब्दुनि बंद मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई